Good morning dear students, हम पर रहे हैं plants के बारे में और आज हम करेंगे कुछ काम fill in the blanks आज का काम है fill in the blanks, तो तो समझते हैं, fill in the blanks with the words given below बेटे नीचे कुछ words दिये गए हैं, इनहीं से ही आपको ये fill in the blanks complete करने हैं इसमें पहला है straight, tulsi, trees, neem, tall, spines and jute चलिए, number one, tall and big plants are called, क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, trees desert plants have dash in them, क्या होता है बच्चों, desert plant में आपको बताया है था, spines number three, hilly area plants are generally dash and dash आपको पढ़ाया गया था, कि जो hilly area में plants होते हैं, बच्चों वो कैसे होते हैं, ज्यादा तर वो होते हैं, straight and tall ठीके, तो यहाँ पर, straight and tall आएगा, we get medicines from plants like dash and dash, यहाँ पर दो चीजें हमें भननी हैं, तो हमें medicines किन-किन plants से मिलती हैं, बच्चों तुलसी as medicines हम यूज करते हैं और नीम से भी बहुत medicines बनाई जाती हैं, the last one is, dash fibers are used to make ropes, mats and sacks, रसी बनाने के लिए, चटाया बनाने के लिए, और बूरे बनाने के लिए, ठीके, किसका यूज होता है बच्चों, जूट का, आप देखिए, यह material आपको कुछ different दिखाई देगा, इनको आप देखेंगे, watch करेंगे, समझने के कोशिस करेंगे, रसी किसे बनती है, mats किसे बनती है, और बूरे किसे बनते हैं, यह बनते हैं, जूट से, तो आज का काम हमारा, इतना ही, इसे अपनी notebook में लिखिए, और साथ साथ इस काम को या भी करिए, ठीके बच्चों, चलिए, ओके बच्चों